हेलो आप सबका लौवारी के चैनल में स्वागत है जैसे कि हम लोग अपने इस चैनल में सारे ही सब्सक्राइब कर रहे हैं और उनके जितने भी इंपोर्टेंट केस लौज जचमेंट्स हैं उनको भी आपको प्लेडेस में अलग प्लेडेस में मिल जाएगी आप उनको देख जो आप लोगों को कुछ आइज एम लोगों में के बाधे प्ढ़ेंगे आज की इस वीडियो में आद्मिनेस्ट्रेटिव क्या है कायसे है कैसे बनता है इस सब के वारे में मतलब इंट्रडक्शन हम इक तरीके से कंप्लीट करेंगे फिर नेक्स वीडियो में आगे हम पहले तो आप लोगों को यह मालूम होगा जो हमारे यह country है उसके तीन पिलर्स है हमारी country democratic है और democratic country के लिए हमारे यहां जो तीन पिलर्स है वो क्या है आप लोगों को 100% मालूम होगा क्या है अगर मालूं है तो पहले जालओ को मालूं है या नहीं तो फिर हम लोग बताते हैं थिक तो सबसे पहला हमारा है लेगिस्लेचर पहला फिलर है हमारा दूसरा प्डूर है हमारा जडिशरी और तीसरा है हमारा एक्जेकेटिव ठिक यह तीपिलर होते हैं यह तीन पिलर्स है हमारा लिए अब क्या होता है आप जोडिशनी क्या है चले कभी किसी लॉव में कोई ऐसी चीज़े आ जाती है जो मारे फंडमेंटल लॉवाइट को वाइलेट करती है या कुछ भी करती है तो हम जुडिशनी में जा करके कोशन कर सकते हैं कि ऐसा हमारे राइस का हनन हो रहा है यह है अगर कोई भी रूल या लॉव गलत है तो हम अपने अगेस्ट उन उस लॉव के अगेस्ट बोल सकते हैं पर यह तो चलोगा यह नॉमल से बात होगी कि लॉव बनाती है लॉव बनाती है लॉव बनाया अगर उसमें कोई प्रॉल्व हो थी तो जडिशनी इकलिए कर देती है पर यह एक्जेक्यूटिव का काम है तो एक्जेक्यूटिव यह है अगर लगिस्ट ने कोई रूल बनाया कोई लॉव बनाया अब उसे फॉलो को ऐसे करेंगे कौन कराएगा अब हमने कोई रूल बना दिया ठीक है हमने बना तो दिया है लेकिन जब फॉलो कराने वाला ही वर कि भी रूड़ मन के मतलब है तो इसलीए ज़त चोही रूर सब्सक्रांज है उसको फॉलो कराने के लिए उसे एक्जेक्ठीट कराने के लिए हमारी एक्ज़ेक्ष कर एक्ज़ेक्टिव होती है एकल्सक्तित्ट दुं ग्ब्सक्राइडन थो यदk कर दो CHF इन सब को administrative के अंदर हम लोग पढ़ते हैं ठीक अब purpose यह है जैसे क्या होता है हमाय administrative law का purpose यह है कई बार देखा जाता है जो public authority हैं वो पक्षपात करती हैं मतलब भेदभाव करती हैं discrimination करती हैं अपने किसी काम को ले करके ठीक है और अगर वो discrimination कर रही है बेदभाव पक्षपात कर रही है तो उसको safe करने के लिए administrative law कर एक purpose यह है ठीक है administrative law है उसके दो काम है जैसे की इसको रफ कर देते हैं काम वही purpose ही न हुआ आप लोग कुछ और ही समझ दो तो पहला function है stay functioning पहला क्या purpose हुआ पहला हुआ state functioning मला function of state आप जो भी लिखना जाओ अपने convenience के साफ से लिखो function of state whatever state function जो भी ना public administrative अब किसी भी state को कैसे function मिलाना है कैसे state function करेंगा उस सब को हमारे administrative देखता है administrative के अंदर administrative ही तो हमारे IIS district magistrate लोग होते हैं कि नहीं है यह हमें सब्सक्राइब करें दूसरा जो पॉब्लिक एड्मिनिस्ट्रेशन करना ठीक है यह हो गया हमारे purpose जो भी administrative का है ठीक अग एड्मिनिस्ट्रेटिव का कुछ एक एक कैसे कहीं चार्ट में आपको बना के बताती हूं अब को और अच्छे समझ में आ जाया यह एक अलग चार्ट है ठीक इसी के नीचे मैं और बनाती हूं यह administrative का दूसरा चार्ट पहला हो गया structure ठीक पहला हो गया structure दूसरा हो गया substantive procedural अब यह क्या मसला है तो structure के अंदर क्या है अब हम लोग administrative पढ़ रहे हैं उसका purpose समझ गया है administrative administer करते हैं यह भी समझ में आ गया है अब यह क्या है अब administrative के अंदर इस अंदर आएंगे यह इसके अंदर आएंगे यह इसके उपर आएंगे यह ऐसे आएंगे तो यह होता है हमारा structure ठीक है जैसे की इसमपल लिए देटिव और थॉर्टी इस कौन सी होंगी एजनसी कौन सी होंगी और एटीसी एक और लिए देटिव और लिए देटिव और अगनाईजेशन्स चीक है यह चीज़े आती है हमारे institution में अब substantive क्या है कि किस संबंध में यह चीज़े की जाएंगी procedural की किस तरह से किया जाएगा आप लोगो substantive procedural में बहुत अच्छे से मालू हो substantive जैसे हमारा law है आई पीसी है एक substantive law है जैसे कि IPC में ऐसे चीज़े दी है जैसे कि अगर आप मड़र करते हो तो आपको इतनी सज़ा है थप्ट करते हो इतनी सज़ा है तो और यह हुआ substantive जो हुआ प्रोसीजरा कि जैसे कि अगर आपने चोरी की तो आपको ऐसे किरिफतार किया जाएगा अब इसके sources है कि sources क्या होते हैं कि यह administrative law आया कहां से पहली बाद यह model law है यह पहले था नहीं मतलब जब क्या हुआ हुआ एक मिनिट स्कुराफ कर देते हैं जो हमारा administrative law है वो एक model law है यह 20s में आया हुआ था है यह बहुत पुराना है जब लगा कि लोगों की functioning क्या हुआ जब हमारा सम्मिधान बना authorities बनी तो लोगों को इस चीज़ के ज़रुरत महसूस होने लगी लिए हाँ यह चाहिए पहले हमारे जो गुपताज मेमोर्यास थ फिर इसके बाद मने की काफी टाइम बीता हो और हमारे अंग्रेज आये उन्हों ने फिर अपने rules और regulation स्टार्ट कर देए फिर देने इसको लाना शुरू कर दिया गया और अपके टाइम में क्या है कि अब administrative की भाई बहुत नीड है आजकर में corruption बहुत है सब कुछ बहुत ह है तो हर एक चीज का एक नाएक मतलब है इसी administrative को भी लेकर के आय लिया था अब administrative law जो है वो आया कि दर से मैं सोर्स क्या है तो पहला source आएगा हमारा constitution कोस जो हमारा आप लोगों को मालूम है जो constitution है हमारे इंडिया का वो सम्विधान है मतलब सॉरी वो supreme है मतलब अगर भी कोई भी चीज़े होनी है कोई भी चीज़े करनी है वो चीज़े हम लोग अपने constitution से लेते हैं जैसे कोई भी law बनना है तो उस पहला सोख हो गया हमारा constitution दूसरा सूर्स है हमारा स्टट्य उट्यूरी लौ जो भी स्ट्यूरी लौस हैं या हमारा सुक्रेट्ट स McD 고 old हमारह ओडिनेस अब कोई विमान जिए कोई बीन पास कर दिया गया मतकले कोई जो जी कनल पास कर दिया तो हमारा 3rd 4th हुआ हमारा Judicial Proceeding Judicial Precedent Judicial Precedent ठीक यह हो गया हमारे 4 Source of Law जो की Administrative के Source हैं अब हम लोग समझेंगे देखे तरह तरह के जूरिस्ट आएं तरह तरह के जो लोगों ने अपनी अपनी डाफिनेशन दी उन डाफिनेशन में कुछ लोगों ने कुछ कहा किसी चीज को किसी ने कुछ कहा और कई लोगों ने अपने रूल्स दी हैं तो उन सब को भी हम लोग समझेंगे पर उससे पहले हम लोग समझते हैं जो Administrative हमें Agency बता रहा है तो जो अब Administrative है तो उसके अंदर एक नॉमली देखा जाए एक Agency है तो उसमें कैसे work होता है उस चीज को समझते हैं एडमिनिस्ट्रेटर एजनसी इस पे तीन तरह की हमारा डिवाडी डिवीजन है जो पहला हमारा डिवीजन है वो बोलता है रूल मेंकिंग फांक्शनिंग पहला है रूल मेंकिंग फंक्शनिंग दूसरे है इंफोर्शनमेंट फंक्शनिंग एंफोर्समेंट फंक्शनिंग तीसरा है हमारा एड्जुडिकेशन एड्जुडिकेटिव फंक्शनिंग अब देखिये यह हमारा एजन्सी है अद मिनिस्टिटिव एजन्सी इसके अंदर यह तीन चीज़े हैं पहला कि वह रूल मेंकिंग भी कर सकते अभी आम लोगों है पढ़ा कि में अब वो तो लेशलीचर के पार होती है अब आम लोग पढ़ेंगे कर दा तरीक हम इला幫 मिलीन अमचन आहज सोन से उस साफुए कई आख यह ज़्यट साल थैसों से स सिनल में आगे पर की आगे पिटरमीस की अडिज़ेटर अगे जेचर, में आगे पडहेडि। आपके पावस को डेलिगेट किया कि आप इस चीज पे lawmaking करो तो वो कर सकती है तो वो चीज यहां पे lawmaking आ गया अब enforce करने का तो काम है ही है और साथ में वो adjudication यानि उसे sorry adjudicate भी कर सकती है ठीक अब इसमें पूछा जाए तो main जो हमारा प्यॉर एड्मिस्ट्रेटिव एजंसी इन तीनों में से क्या हुआ तो प्यॉर एड्मिस्ट्रेटिव एजंसी enforcement functioning हुआ आप लोगों मुआरू है क्योंकि यह executive जो enforce कराना जो execute कराना ये हमारी प्रिरय अधनिस्तरीट्टीव एजिंसी्ट होगी ठीख अब जो हमारी एधनिस्तरीट्टिव नौऑ है उसके कुछ प्रिंसिपलस हैं उन्हत पृणिसपलकौन ध्यान में रख करके एधनिस्तरीटेटिव लौग को अपलाई किया जाएगा अब वो कौन वोन से प्रिंसिपल हैं उनको समझते हैं ठिक पहला हमारा प्रिंसिपल है लेजिटिमेसी पहला लेजिटिमेसी दूसरा है मैं इनको भी समझाते हूं आपको पहले में लिख देते हूं फिर उसके बाद समझाते हैं थोड़ा सही रहता है ना दूसरा तक आपने खुद के भी नोट्स बनाएं है हुमेटेरियन हुमैनी हुमनेज्ब दमार तीसरा है इक्वालिटी और सिटिजल बिफोर लॉव फोर हमारा देमोक्रेसी पाच्वा है जस्टिस और लास्ट हमारा है दो इन इन इविटेबल इन इन इविटेबलिटी और परिश मेंट फोर कर देग्ये यह मैंने लिखा जो six point है वो लिखा हुए दा इन इन इविटेमिलिटी आफ परिश्मिंट फॉद गेटी इन इविटेमिलिटी की इंगले जो इस्पालिंग है वो आई एई वी आई टी एई आई एल आई टी वाई है ठीक है यह है हमारे प्रिंसिपल जिनको ध्यान में रख करके आपको आग तो कुछ थालों चालित तो कुछ रोड़ा हुए जसे में गाल भूरेकर भाम करनाव है। मैं खौरई करना पाप!!! दो लोगों बहुत द्यां हुंगने में जगए आप कुछ ओ दिये जो पहला प्रिंस्पर है वो लेजिटिमेसी है अब लेजिटिमेसी मीन्स कि जो लीगल है जो जायज है आफ वैस्प उसको उस तरह वे करो मैं पहले जायज जो सही है उस काम को उस तरह करो ठी है करो कि लोगों को प्रावलम ना हो उसके हित में हो कुछ भी है इक्वैलिटि ओव सिटिजन बिफोर लॉज जो लॉज है उसके साबने एक्वैलिटि हो जो हम लोग आटिकल 14 में भी पढ़ते हैं ना डेमक्रेसी हो डेमक्रेसी वही वाला हाल है कि राजा का बच्चा राजा लॉज हम पर बच्चा रेमक्रेसी वाला है कि दीजन भी है वी बिफोर जो कि देवक देव ऑन लॉज पर एक्टा रहे जीए जहाए जस्टिस को आप लोगों मालू है सब कुछ ने पैख्श होना चाही होना चाहिए फेवर अगर को विक्टिम अगर वह सही है तो उसकी फ जो भी गिल्ट की जो भी गलती करता है तो अब ऐसा नहीं साथ साल की सजा आप उसको अजीमन का राज दे रहे हैं तो यह सब चीज़े हैं जिनको ध्यान में रख करके आपको अपने काम को फ़र्दर आगे बढ़ाना है ठीक है अब हम लोग समझेंगे कुछ लोगों की डाफिनेशन जिसने जो जो कहा था ठीक है फिर उसके बाद आप लोगों आप लोगों ने नैचरल जस्टिस रूल अफ लॉफ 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 डेलिगेटिव अथारिटी प्रेसिडेंट इन सब के बारे में हम लोग आगे ने आप लोग स्फिर सही लॉफ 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 या जो बहूत अचे से पढ़र होते हैं माले कि इस पुलेज भी अजादे हिये होते हैं उन्हें जुरिस कहते हैं ठीक है अब A.V.D.I.C. क्या कहते हैं? उनकी डाफिनिशन इक पर सुनिएगा एड्मिनिस्टिटिव लॉइस्टिव लॉइस्टिव लीगल सिस्टम विच डेटरमाइन करता है उसके स्टेट ऑफिशल का स्टेटस जो लीगल स्टेटस उसको और साथ में उसकी क्या लाइबिलिटीज हैं? वह होता है एड्मिनिस्टिव अकॉर्डिंग टू A.V.D.I.C. इन्होंने तीन थेओरी दी थी जिसमें रूल अफ लॉग को बताया था इन्होंने ये जो A.V.D.I रूल अफ लॉग को बताया था उसके अंदर तीन थेओरी थी पहला सुप्रमेंसी ओफ लॉग दूसरा इक्वैलिटी बिफोर लॉग और हमारा तीसरा जजमेड कॉंस्टिशन हमने जो पहले की दो थे उसको एक्सेप्प किया था और जो लास्ट थर्ड था उसको कृस्तिशन दूभा पुषा इस जलना है जोते शेंड प्रश की दूगान जोंके इस पिंडाएर उसकता थे थिए इस जलना हमारे काते वटेन का च रूस आज़ा के सब्सक्पार कि, आहिकी रूच का सब्सक्ति कreten, सब्सक्र आजना हमारे शूरिस्ण, च थे इक्स सकारनdoes पॉलिटिकल लीडर थे उन्होंने जो हमारे आपको यह तो डाफिटिकली माल होगा उन्होंने ही वही हमारे चेर मैं थे ड्राफ्टिंग कमीटी के हैं और और अग्वार्टिंग तो हिम जो एड्मिनिस्टरिव लौ है उनके हिसाब से क्या था अब क्या इसे वताते हैं जो हमारा हमारा जो फैडरल इन नेचर है और साथ ही साथ यूनिटरी भी है कि जैसे अब क्या है हमारे रहां जो स्टेट्स हैं और हमारी सेंटर अलग-अलग है पर वो अलग-भले हैं लेकिन वो अलग नहीं हो सकते हैं ऐसे अपनी मर्जी से कि नहीं कल को यूपी उठके आया और कहा दे कि नहीं मुझे अब अलग होना है ऐसे नहीं कर सकता हूं तो यह चीते और इन दोनों को दोनों फीचर है इसलिए डूवल पॉलिटी कहा जाता है ठीक डॉक्तर उपेंद्र बक्षी कहते हैं जो कि सुसाइटी में पावर्स की डैविलप करती है अकॉंटबिलिटी ओफ होल्डर और पॉब्लिक पावर फॉदर रूल इस फोकल पॉइंट ओफ द फॉर्मिलेशन ठीक यह हो गया हमारा जो लोग डैफिनिशन बोलते इसमें और भी डैफिनिशन आपको मिल जाएंगी अब देखें कई लोग कूछ रहते हैं आप लोग जो भी डैफिनिशन पोर्शन आप लोग पढ़ लिजेगा थोड़ा बहुत हैं इसमें आपको ये समझ में आ गया होगा ना कि जैसे कि सब की अपनी अपनी आद्मी, अपनी डाफिनेशन्स हो थें, सब अपनी अपनी डाफिनेशन्स देते हैं और जो हमारा भी लास्ट पॉइंट हम लोग पढ़ेंगे कि जो administrative actions है जो administrative है उसके ओपर किसका control होगा तो उसमें control होगा हमारे पहला legislature का और दूसरा और judiciary का और judiciary का और judiciary का और judiciary का और जो हमारा judiciary है judicial control होगा वो तीन तरीके में होगा पहला constitutional दूसरा statutory और तीसरा ordinance equitable इसको मैं लिख देती हूँ आप लोग लिख लीजेगा पहला जो control होगा legislature और judiciary के ओपर पहला legislature judiciary का और judiciary के तीन फॉर्म होंगे पहला statutory दूसरा constitutional और तीसरा ordinance equitable जो हमारा administrative law का पॉर्शन जो हमारा administrative law का पॉर्शन जो कि इंट्रड़क्शन और सोर्स और बेसिकली जो जो कंट्रोल क्या होगा और कुछ definition हम लोगों पढ़ी नेक्स वीडियो में हम लोग rule of law पढ़ेंगे क्या है कैसे है सब कुछ आप लोग हमारे Instagram, Facebook, Telegram पे जोड़ सकते हैं और bell icon को दबा लिया होगा तो like भी कर दीजेगा और comment ज़रूर करिएगा अगर कुछ समझ नहीं आ